Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी grammar दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है Human rights के ऊपर। इसमें जितने भी हम सेंटेंस दिखेंगे मिक्स रहेंगे। मोस्टली आपको जो है इसके अंदर एक्टिव पैसिव वॉइस के जो हमारे सेंटेंसेस होते हैं वो देखने को मिलेंगे और प्रेजेंट टेंस के सेंटेंस रहेंगे। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Human rights are a set of rights which every human is entitled to. Human rights, human rights का मतलब क्या होता है? मानव अधिकार, ठीक है, या मानवाधिकार। आर मीन्स है अ सेट ऑफ राइट। एक सेट ऑफ राइट्स का मतलब क्या होता है? राइट मीन्स होता है अधिकार, एक अधिकार का समूह है। अ सेट ऑफ राइट्स अधिकार का समूह है। विच जिसे एवरी ह्यूमन हर एक मनुष्य को is entitled to. Entitled to का मतलब होता है हकदार होना, ठीक है। तो सिंपली सेंटेंस को हम कैसे रीड कर सकते हैं? मानवाधिकार अधिकारों का एक समूह है जिसका प्रत्येक मनुष्य हकदार है। Simply every human being is inherited with these rights no matter what caste. Every human being हर मनुष्य, is means है इनहेरिटेड, इसको विरासत में मिला है। विद दीज राइट्स, ये जो राइट्स हैं ये इसको, इस पर इसका अधिकार है या फिर ये इसे विरासत में मिले हैं। नो मैटर चाहे जो हो, what caste कोई भी कास्ट यानी कोई भी जाति हो, क्रीड मतलब होता है, क्रीड मीन्स होता है पंथ या फिर धर्म आप बोल सकते हो, जेंडर मीन्स कोई भी लिंग हो, या फिर द इकोनॉमिक स्टेटस चाहे कोई भी आर्थिक स्थिति हो। They belong to, they belong to यानी कि वे उससे संबंधित हैं। या फिर इस सेंटेंस को आप ऐसे ही बोल सकते हैं, ये अधिकार प्रत्येक मनुष्य को विरासत में मिले हैं चाहे वे किसी भी जाति, धर्म, लिंग, आर्थिक स्थिति से संबंधित हो। Simply human rights are very important for making. Human rights मानवाधिकार बहुत महत्वपूर्ण है फॉर मेकिंग यानी कि बनाने के लिए, मेकिंग श्योर यानी कि सुनिश्चित करने के लिए, दैट की ऑल ह्यूमंस सभी जो मनुष्य हैं get treated equally. Get treated equally का मतलब क्या हो गया कि जितने भी मनुष्य हैं उनको एक समान उनके साथ में यानी कि समान रूप के उनके साथ व्यवहार किया जाना चाहिए या फिर किया जाना, किया जाए। गेट ट्रीटेड यानी कि उनके साथ में व्यवहार किया जाए, इक्वली एक समान या फिर समान रूप से। दे आर वे हैं, इनफैक्ट वास्तव में, फैक्ट अगर खाली होता वर्ड तो हमारा क्या था मीनिंग इसका तथ्य, बट इनफैक्ट का मतलब होता है वास्तव में। They are in fact essential, वे वास्तव में आवश्यक हैं फॉर अ गुड स्टैंडर्ड, एक अच्छे स्तर के लिए, ऑफ लिविंग यानी कि जीवन, जीवन, जीवन जीने के एक अच्छे स्तर के लिए ये वास्तव में महत्वपूर्ण है इन द वर्ल्ड संसार में। मोर ओवर इसके अलावा human rights safeguard the interest of the citizens of a country.
Human rights जो होते हैं, मानव अधिकार को जो होते हैं, सेफ गार्ड, वो रक्षा करते हैं द इंटरेस्ट, हितों की, ऑफ द सिटीजन, जो नागरिक होते हैं, नागरिकों के हितों की वो रक्षा करते हैं, ऑफ अ कंट्री, एक देश के नागरिकों की वो रक्षा करते हैं। You are liable to have human rights, you are liable, आप उत्तरदायी हैं, टू हैव होने के लिए Human rights, आप मानवाधिकार, आप मानवाधिकार होने के लिए उत्तरदायी हैं। If you are a human being, अगर आप एक मनुष्य हैं, if you are a human being, अगर आप एक मनुष्य हैं तो आप मानवाधिकार के उत्तरदायी हैं। They will help in giving you a good life, वो आपकी अच्छा जीवन देने में मदद करेंगे। ऑफ हैप्पीनेस, ऑफ हैप्पीनेस यानी कि खुशी एंड प्रॉस्पेरिटी, खुशी और समृद्धि से भरा जीवन देने में वो आपकी मदद करेंगे। फ्यूचर टेंस हो गया हमारा, दे विल हेल्प, वो आपकी मदद करेंगे, इन गिविंग देने में, यू अ गुड लाइफ, आपको एक अच्छा जीवन देने में खुशी और समृद्धि से भरा हुआ। Human rights are essentially divided into two categories of civil and political rights and social rights. Human rights मानवाधिकार आर्मेंस हैं, एसेंशियली आवश्यक हैं, डिवाइडेड इनटू यानी कि उनको आवश्यक रूप से दो भागों में, टू कैटेगरीज यानी कि दो भागों में या फिर, अ, दो वर्गों में उनको विभाजित किया गया है। ठीक है, या दो श्रेणियों में बोल सकते हो। कैटेगरीज का मतलब कि दो भागों में, दो श्रेणियों में या फिर दो, अ, टुकड़ों में, दो हिस्सों में उसको डिवाइड किया गया है, विभाजन उसका किया गया है। ऑफ सिविल नागरिकों के लिए, एंड पॉलिटिकल राइट्स यानी कि, अ, जो हमारे र-, अ, राजनीतिक अधिकार जो होते हैं उनमें, एंड सोशल राइट और जो सामाजिक अधिकार होते हैं उनमें। This classification is important because it clears the concept of human beings further. This classification, ये जो वर्गीकरण है यानी कि ये जो, अ, हम हिस्सा जो करते हैं अलग-अलग चीज़ों का, यानी कि जो वर्गीकरण है इज इम्पॉर्टेंट, ये महत्वपूर्ण है क्योंकि इट क्लियर्स, ये स्पष्ट करता है द कॉन्सेप्ट, अवधारणा को, of human beings, human rights, ये मानवाधिकार की जो अवधारणा होती है ये इसको स्पष्ट करता है फर्दर यानी कि आगे के लिए। तो लोगों के जीवन में आगे क्या होने वाला है उसके लिए जो Human rights होते हैं वो उनके आगे के जो कॉन्सेप्ट होते हैं उनको स्पष्ट करता है। प्लस साथ ही, प्लस का मीनिंग सिंपली क्या होता है, याद करने का भी तरीका मैं आपको कई बार बताती रहती हूँ। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनको आप सिंपली याद कर सकते हैं, जैसे कि प्लस, प्लस का मतलब कहता है जोड़ना, तो इसका मतलब है साथ ही, हम कहते हैं ना हर चीज़ जोड़ करके, तो साथ ही they also make humans realise, they also वे करते हैं मेक ह्यूमन रियलाइज यानी कि मनुष्य को वह रियलाइज कराते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम कराते हैं क्यों बोल रहे हैं, मेक के बाद में हमने ह्यूमंस का यूज़ करा है, उसके बाद में रियलाइज जो हमारा वर्ब होता है उसका यूज़ करा है। They also make humans realise, ये, अ, मनुष्य को रियलाइज कराते हैं या एहसास कराते हैं देयर रोल, उनकी जो भूमिका है इन डिफरेंट स्पेयर्स, जो उनकी भूमिका होती है डिफरेंट स्पेस यानी कि विभिन्न क्षेत्रों में जो उनकी भूमिका होती है उसका एहसास भी कराते हैं। When we talk about civil and political rights, when जब, वी टॉक, वी टॉक यानी कि हम बात करते हैं अबाउट मीन्स के बारे में, सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, जब हम नागरिक एंड राजनीतिक अधिकारों के बारे में बात करते हैं, वी रेफर, वी मतलब हम, रेफर मतलब क्या होता है, रेफर मीन्स होता है तात्पर्य होना या किसी चीज़ से संदर्भित होना। We refer to the classic rights of human, we refer हम उल्लेख करते हैं the classic right, classic rights मतलब क्या हो गया, जो हमारे चलते आ रहे हैं अधिकारों का, ऑफ ह्यूमंस मनुष्य के जो क्लासिक राइट्स हैं जो चलते आ रहे हैं उनका हम उल्लेख करते हैं। These rights are responsible for limiting the government authorities that may affect any individual's independence. These rights are responsible, ये जो अधिकार हैं ये जिम्मेदार हैं फॉर लिमिटिंग, सीमित करने में, द गवर्नमेंट अथॉरिटीज़, जो सरकारी जो अधिकार होते हैं उनको सीमित करने में ये अधिकार जिम्मेदार हैं। दैट जो मे अफेक्ट, मे अफेक्ट यानी कि जो प्रभावित कर सकते हैं, अफेक्ट का मतलब प्रभाव करना या प्रभावित करना, ठीक है, दोनों होता है। एनी इंडिविजुअल्स इंडिपेंडेंस, किसी भी व्यक्ति की स्वतंत्रता को जो प्रभावित कर सकते हैं। सिंपल। फर्दरमोर, इसके अलावा these rights allow humans to contribute to the involvement of the government. These rights, ये जो अधिकार होते हैं, अलाउ मतलब क्या होता है, अलाउ मतलब होता है अनुमति देना या किसी भी चीज़ के लिए आ, बोल देना कि हाँ ये चीज़ कर सकते हो, आपको आपको रजामंदी देना किसी भी चीज़ की, ठीक है। दीज राइट्स अलाउ, ये जो राइट्स हैं, ये जो अधिकार हैं वो अलाउ करते हैं, वो आज्ञा देते हैं ह्यूमंस को, मनुष्य को, टू कॉन्ट्रीब्यूट, कॉन्ट्रीब्यूट मतलब योगदान देने के लिए, to the involvement of the government, involvement यानी कि भागीदारी, ऑफ द गवर्नमेंट सरकार की भागीदारी में सहयोग करने के लिए ये जो अधिकार हैं वो मनुष्य को आज्ञा देते हैं। सिंपल वे में आई होप ये आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत ही ईजी है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। इन एडिशन, इसमें जोड़ते हुए, to the determination of laws as well, in addition शामिल करते हुए या इसके अंदर जोड़ते हुए, टू द डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन का मतलब क्या होता है, निर्धारण करना, ऑफ लॉज एज वेल, साथ ही साथ जो कानून होते हैं उसके अंदर भी निर्धारण करने में। आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा इजी भी नहीं है, बट येस इसके अंदर काफ़ी सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो आपको नहीं पता होंगे, जो आपको पता होनी चाहिए, आपको प्रैक्टिस करती रहनी चाहिए। ये वीडियो और ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। फर्स्ट है इंटाइटल टू, हकदार होना। नेक्स्ट है इनहेरिटेड, विरासत में मिला। इन्वॉल्वमेंट यानी कि भागीदारी। इन तीनों वर्ड से आपको सेंटेंस बनाने हैं, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। आज के थ्री वर्ड्स जो हैं हमारे, फर्स्ट है लाइबल, डिक्टेशन का वर्ड है, इसको भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हैं। और ये चीज़ मैं आपको हमेशा बोलती हूँ क्योंकि जब अगर आप लिखते हो तो हमारे साथ में और भी हमारे फ्रेंड्स जुड़ते जाते हैं जिनको इंग्लिश सीखने में या स्पेलिंग को याद करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। फर्स्ट वर्ड है हमारा डिक्टेशन का लाइबल। नेक्स्ट है prosperity and classification. Libel, prosperity, classification, ये तीन वर्ड हैं डिक्टेशन के, इनको भी आपको कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। Thanks for watching.